यमना ट्रफी के मीडिय कप का किर्केट का मुकाबला खेला जा रहा है आपको बता दें यह मुकाबला डी डी नूज वर्सिस आज तक टीम के बीच में खेला जा रहा है साथ ही आपको यह भी बता दें इम्वा टीम फाइनल में पहले ही पर्वेश कर चुकिए वो यमना को सच बनाने के उद्देश्य के साथ की गई थी आयोजोगों का प्रमुक लक्ष यही था कि परियावण को दूसी दूने से बचाया जा सके साथ ही जो यमना को सच बनाया जा सके इंडियन मीडिया वेलपेर एसोसेशन द्वारे ही सुरुआत की गई थी और उनका यही लक्ष था कि यमना को सच बनाया जा सके इसमें ऑफिसर तब भी रखा गया और काफी का मीडिया का भी इसी का एक हिस्सा है और सभी का लक्ष यही था कि यमना को सच बनाया जा सके इसी के माद्यम से ऑफिसर्स ने भी यह संदेश दिया कि हर मानों का हर व्यक्ति का उद्देश्य है ना कि एक ओफिसर का उद्देश्य है ना कि सरकार का उद्देश्य है हर व्यक्ति का उद्देश्य होना चाहिए लक्षे होना चाहिए और करतव भी होना चाहिए कि वो यमना को सच्छ बना सके आईए देखते हैं आज तक टीम के विजेता खिलारियों ने यमना ट्रोफी और मैच के बारे में क्या कहा है तो बड़ा मज़ा आया आज बीट भी अच्छा था सामने वाली टीम भी अच्छी थी पड़ाइन हम जागुलक्ता की कमी इसके लिए सरकार को भी कदम उठाना चाहिए विज्ञापन के जरिए और तरह तरह के माध्यम के जरिए सरकार को लोगों के हम सब ये तो जानते है हम सब भरिड भी है और हम सब चाहते हैं कि सब कुछ ठीक हो जाए लेकिन हम घुद से करते नहीं है सरकार का मुझे ने बदा कि क्या कर रही है और क्या कर सकती है लेकिन हम सब जो कर सकते हैं मुझे लगता वो तो किया जाए जैसे मैंने अवेरनेस के बाद हमें उसके बाद कुछ करना भी है आज 16 अवर के एक तो मैच हुआ कि लाइट जो है काफी डेम हो रहे थी लेकिन हमने अच्छा स्ट्रगल किया उन्होंने भी अच्छा चीज देख क्यास पसरन बना है और हमने विकरांत ने अच्छा खिला यूनस ने अच्छा खिला और मैंने कुद भी बिल्कुल जाता और हमारे फिर बैंटिंग इसी सबसे होती हमने बहुत जल्दी अर्गेट कम्प्रीट किया लेकिन अच्छा क्रिके आज देख लिए यह काफी अच्छी कोशिस है क्रिकेट के रास्ते जिस तरीके से पर्यावरन के लिए लोगों को जागरू किया जाना है चाहते हैं। के खिलारियों ने हाद के बाद यमना टॉफिय और मैच के बारे में क्या कहा देखे मुझे लगता है कि आज जो काफी स्कूर कम रहा है कम रहा था और इसके परणियम जो है टार्गेट हमारा 125 होना चाहिए था लेकिन हम एक सुचार एक पांच के करीब हम आउट हो गए अग काफी अच्छा इनिशेटिव है और इस मुहीम को सिर्फ इस ग्राउंट तक ही नहीं छोड़ना गली महले तक सभी इसको जागरुकता फैलाने की बहुत जरूरी है और हर आदमी अपने उपर वो बात ले और इसको खुदी इनिशेटिव ले जबी इस मुहीम को आगे बढ सकता है और जो यह प्रयास है मैं सभी जितने भी ऑर्गनाइजर है मैं सब को मुबार्ट बात देता हूं कि यह जो मायदम चुना है जो चीजे इस तरीके से प्लेट फॉर्म रटा है वह वाकई बहुत जारा काबले तारीफ है आज के मैं इस मुबार्ट में सब कहना चाहे दिली से समचा वारता के लिए अनमोल कुमार और साहिल भामरी की रिपोर्ट झाल